हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। फिर से आ गई हूँ मैं नई रेसिपी लेके। तो आज बनाएँगे हम करेले की भुंजी आलू मिला के, बहुत ही टेस्टी लगती है। करेला ना बहुत ही ताज़ा है, बहुत ही फ्रेश है। जेठ जी कल शाम को लेके आए थे मार्केट से। इसको मैं सभी को इस तरह से गोल गोल करके कट कर ली हूँ। ये ना एकदम मतलब कि पतला पतला कट करना है, ज़्यादा मोटा मत कीजिएगा, इससे ना थोड़े से कड़वापन रहता है। फिर एक परात निकाल ली हूँ। करेला को मैं पहले धो ली थी एक बार, उसके बाद इसको मैं कट की हूँ। उसके बाद ना इसको हम एक परात या तो कोई से भी गहरे वाले बर्तन में डाल देंगे। उसके बाद ना इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल देंगे, मतलब कि जितना अगर कम है तो कम डालेगा, अगर ज़्यादा है करेला तो थोड़ा सा नमक ज़्यादा डालेगा। उसके बाद इसमें आधा चम्मच लगभग हल्दी मिलाएँगे और इसको ना अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से। इसको जितना अच्छे से मिक्स करेंगे ना उतने अच्छे से मतलब कि इसमें से पानी छोड़ेगा। उसके बाद ढक्कन लगा के पंद्रह से पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद ये देखिए मैं आधा छोटा सा लौकी ली हूँ, कल शाम को बनाई थी ये लौकी, उसके बाद बच गया था तो इसी में से मैं बनाऊँगी आज लौकी और दाल। लौकी और दाल तो हर किसी को पसंद होता है, जिसको लौकी नहीं पसंद होता है ना वो भी लौकी दाल को खा लेते हैं। तो लौकी को छील ली थी, ज़्यादा बड़ा नहीं ली हूँ, छोटा सा ही ली हूँ। उसके बाद लौकी को ना बारीक बारीक पतले पतले कट करना है। इसको ना मतलब कि छील ली थी, उसके बाद धो ली थी, इस तरह से बारीक बारीक कट कर लेंगे इसको। उसके बाद ना मतलब कि एक प्याज को मैं कट कर ले रही हूँ बारीक बारीक, इसमें ना दाल को हम छौंका लगाएँगे। प्याज आप लंबे लंबे कट कर सकते हैं, लेकिन मैं बारीक बारीक कट कर दी हूँ। उसके बाद ना एक कच्चे वाले टमाटर ली हूँ जो आधा पक्का है, मतलब कि बाड़ी का है, पका नहीं था। और टमाटर ना मेरे यहाँ आज ख़त्म हो गया है, मार्केट से जेठ जी लाने भूल गए थे, तो इसी वजह से कच्चा टमाटर को ही डाल रही हूँ, लेकिन इसका भी टेस्ट अच्छा ही रहता है। इंडक्शन में रख दी थी मैं कुकर। कुकर जब गर्म हो गया था तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ सरसों का तेल, दो बड़े चम्मच डाल दी थी। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा। जीरा को इसे चटकने देंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें प्याज। आप बिना प्याज के भी बना सकते हैं, लेकिन मैं प्याज डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें लहसुन और अदरक भी क्रश करके डाल सकते हैं, लेकिन मैं कुछ नहीं डाल रही हूँ, अदरक लहसुन प्याज बस डाल रही हूँ। उसके थोड़ा सा प्याज भुन जाएगा ना तो इसमें हम डाल देंगे टमाटर को। टमाटर डाल के ना इसको थोड़ा सा पकने देंगे। उसके बाद ना इसमें हल्दी डाल देंगे, धनिया पाउडर, बस इतना ही मसाला डलेगा और कुछ भी नहीं डलेगा। साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। टमाटर घर का है तो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, पक जाएगा टमाटर ना तो इसमें हम डाल देंगे ये लौकी बारीक कट किया हुआ। लौकी को डालने के बाद ना इसको अच्छे से मिक्स करके ना दो से तीन मिनट के लिए भूनना है, ज़्यादा मत भूनिएगा, ज़्यादा भी भून सकते हैं, लेकिन ना इसको दो से तीन मिनट भूनो तो उतना ही काफ़ी हो जाता है। उसके बाद ये देखिए मैं चना दाल को ना अच्छे से धो के साइड में रख दी थी। जितना आपको दाल चाहिए, मसूर दाल, चना चना दाल, अरहर दाल या मूंग दाल, कोई सा भी दाल के साथ बना सकते हैं। सभी दाल के साथ ना अच्छी ही लगती है ये वाली। उसके बाद पानी डाल देंगे और ढक्कन लगा के इसको दो से तीन सीटी आने देंगे हाई फ्लेम पे और दो सीटी ना लो फ्लेम पे आने देंगे। साथ में बनाऊँगी मैं सूखी रोटी, उसके लिए मैं लगा दे रही हूँ आटा। आटा मैं निकाल ले रही हूँ, जितना आटा चाहिए ना उतना ही निकाल रही थी। और इधर ना बहन कुछ बोल रही थी, उनसे बात कर ली थी। उसके बाद ना इधर थोड़ा सा आटा निकाल ली थी और उसमें डाल दी थी मैं थोड़ी सी नमक। नमक डालने से क्या है, रोटी का स्वाद बढ़ जाता है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी लगा के ना आटा को अच्छे से गूँथ लेंगे। सॉफ्ट सा मतलब कि डो लगा के तैयार कर दे रही हूँ मैं। इसको ना मतलब कि पहले लगा के रखोगे ना, आटा गूँथ के रखेंगे ना तो रोटी ना बहुत अच्छी बनती है फुले फुले बनती है। आटा को मैं अच्छे से चिकना कर लेती और ढक्कन लगा के साइड में कर देती और साथ में इधर लगे हाथ चावल भी धो लेती और कुकर में रख देती और गैस में चढ़ा रही हूँ चावल। ये वाला चावल पता नहीं मेरा घर से आया है और ना बहुत ज़्यादा गीला हो जाता है खाना कुकर में बनाते तो भी। ये चावल ना मतलब कि मतलब नया वाला है, इसी वजह से ना एकदम थोड़ा सा चिपचिपा हो जाता है। कम पानी डालो तो कड़क हो जाता है और थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल दो तो गीला हो जाता है। तब तक ना करेला भी अच्छे से मतलब कि मतलब कि नमक में से ना पानी काफ़ी ज़्यादा छोड़ दिया था करेला, उसको निचोड़ निचोड़ को सभी को निकाल देंगे। चावल भी उधर मैंने बैठा दी हूँ, देखिए कितना सारा पानी निकला है। करेला का पानी अच्छे से निचोड़ दी थी, देखिए इस तरह से। उसके बाद ना इधर दो से चार आलू ले ली थी मैं। आलू छोटी साइज़ की है तो बड़ी साइज़ ले तो आप इसको चौकोन चौकोन में कट कर सकते हैं, छोटे ले तो गोल गोल कट कर सकते हैं। आलू को कट कर ली थी और आलू को भी साथ में धो ले रही थी। आलू को कट करके आप लोग धोने बोल रहे थे, चलिए अब से मैं धो के ही कट करूँगी। उसके बाद देखिए दाल मेरा हो गया था, इंडक्शन से उतार दी थी। उसके बाद देखिए इधर मैं इंडक्शन में रख दी थी पैन, नॉन स्टिक वाला ली हूँ, आप कोई सा भी ले सकते हैं। इसमें डाल दी थी बड़े चम्मच, दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे जीरा या सरसों, जीरा सरसों आप दोनों डाल सकते हैं, लेकिन मैं जीरा बस डाली हूँ। उसके बाद ना इसको जीरा जब चटक जाएगा तो आलू भी डाल देंगे और साथ में डाल देंगे नमक। नमक थोड़ा सा कम ही डालिएगा, क्योंकि पहले अगर आप ज़्यादा नमक डाले हैं करेला में तो बाद में अगर ज़्यादा नमक डाल देंगे ना तो मतलब करेला में नमक तेज़ हो जाएगा, इसी वजह से कम डालिएगा। उसके बाद इसको ढक्कन लगा के ना पकने देंगे, मतलब कि पाँच से सात मिनट लो फ्लेम पे पकने देंगे इंडक्शन में। उधर मैं दो से तीन प्याज निकाल ली थी, प्याज को हम छील लेंगे। प्याज डालते हैं ना करेला में तो कड़वापन इसका काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। प्याज को छील ली थी और इधर मैं कट कर ले रही थी लंबे लंबे, डायरेक्ट करेला के ऊपर ही कट कर ले रही थी। तब तक देखिए पाँच से छः मिनट हो गया था और आलू ना बहुत अच्छे से पक जा रहा था, इसको मैं चला ले रही थी। अभी आपको लग रहा होगा ना बहुत सारा तेल है, लेकिन करेला के लिए थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल रहता है ना तो करेला अच्छे से भून पाती है और अच्छी बनती है, टेस्टी लगती है। और करेला मैं आज ऐसे बनाऊँगी ना बिना हल्दी बिना मसाला के, जो शुरू में हल्दी डाली थी ना वही वाला हल्दी डाला रहेगा, बाकी और कुछ भी नहीं डालूँगी इसमें मैं। नमक, तेल, प्याज और आलू और करेला इतने अच्छे से बनेगा। इसको ना अच्छे से चला लेंगे और मतलब कि नीचे ऊपर कर देंगे ताकि करेला और आलू प्याज सभी तेल में अच्छे से लिपटा जाए। उसके बाद ना इधर ढक्कन नहीं लगाऊँगी, इसको खुले में बनाएँगे। पूरा मतलब जितना फैला था उसको हटा दी थी। उसके बाद दाल भी थोड़ा सा ठंडा हो गया था, थोड़ा सा इसका भाप को निकाल ली थी, थोड़ा सा बचा था तो इसको ना मतलब कि अच्छे से देख लेंगे पकी है कि नहीं। दाल ना बहुत अच्छे से पक गई थी तो थोड़ी सी दाल मथने से ना दाल को मैं मथ दे रही थी। इसका गाढ़ा इतना ठीक है क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा भी मतलब ज़्यादा पतला भी अच्छा नहीं लगता है।
तब तक मेरा चावल भी बन गया था इधर देखिए, और तड़के के लिए मैं पैन रख दी थी। दाल को तड़का लगाऊँगी, सरसों का तेल डाल दी थी पैन में। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच जीरा। आप हींग, सूखी मिर्च, लाल मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, बस जीरा से तड़का लगा रही हूँ। उसके बाद जी दाल में डाल के दाल को तड़का लगा दी थी। दाल बन गई थी, लौकी चना दाल की सब्जी, सब्जी नहीं सॉरी दाल बन गई है। उसके बाद तब तक इधर करेला भी भून रहा था, बीच बीच में इसको चला रही थी। ये देखिए इसको ना मतलब कि लो फ्लेम पे भूनेंगे ना तो अच्छा बनता है। करेला को अक्सर लो फ्लेम पे ही पकाया जाता है। अगर आप हाई फ्लेम में पकाएँगे ना करेला का कड़वा भी नहीं जाएगा और करेला ना जलने लगेगी और ज़्यादा तेल लगेगा। अगर करेला को आप हाई फ्लेम में पका रहे हैं तो ना बहुत ज़्यादा तेल लगता है। और बीच बीच में रोटी सेक रही थी इधर देखिए, बीच बीच में ना मतलब कि करेला को भी चला रही थी। और देखिए फर्स्ट रोटी मैं इस तरह से सेकती हूँ, फर्स्ट रोटी को ना इस तरह से सेकती हूँ मैं, क्योंकि ना मतलब कि फर्स्ट रोटी कपड़े से नहीं सेक सकती और डायरेक्ट गैस पे भी नहीं सेक सकते क्योंकि गैस का अच्छा नहीं रहता है। इसी वजह से ना मैं बेलन डंडा की सहायता से चिपा मतलब कि दबा दबा के ना सेक लेती हूँ। और देखिए और दूसरी रोटी इस तरह से सेकती हूँ, दूसरी तीसरी रोटी, एक रोटी सिक जाता है तो दूसरी रोटी सेकने की दिक्कत नहीं होती। एक रोटी के ऊपर दूसरी रोटी लगा लगा के ना इस तरह से फुला देती हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट सॉफ्ट कितनी फुली फुली रोटी बनती है ना। और डायरेक्ट हम तवे पे ही सेकते हैं, गैस पे नहीं सेकते हैं। इस तरह से सेकेंगे ना रोटी बहुत अच्छी रहती है, बहुत देर तक नरम रहती है। इस तरह से करके मैं सभी रोटी को सेक ले रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से फूलती है रोटी। आप देखेंगे, देख पा रहे होंगे कि रोटी ना एकदम अच्छी फूल रही है। जैसे गैस में फूलती है ना, डायरेक्ट गैस में सेकते हैं ना, वैसे ही फूल जाती है। देखिए बहुत अच्छे से सिक भी जाती है। इस तरह से सेक के देखिएगा बहुत अच्छी बनती है। तब तक ना मेरा करेला भी भुन गया था, रोटी पूरा का पूरा बन गया था। करेला को मैं बीच में चलाते चलाते ही रोटी सेक ली थी। ये देखिए करेला ना एकदम सिंपल सी बनी है लेकिन बहुत टेस्टी बनी आलू करेला की सब्जी। गैस इंडक्शन बंद कर दी थी, चाव मतलब करेला बन गया था। और इधर मैं जेठ जी के लिए खाना लगा दे रही हूँ, तो चावल निकाल ली थी, दो कटोरी ले आई थी और रोटी रख दे रही हूँ मैं दो, दोपहर का खाना लगा रही हूँ। अगर रोटी चाहिए होगा तो बाद में दे दूँगी। और दो रोटी रख दी थी, साथ में करेला की सब्जी, मतलब करेला आलू की सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी थी। सिंपल मेरे यहाँ ना जैसे मतलब हमेशा ना ज़्यादा मसाले वाली सब्ज़ी नहीं बनती, अक्सर ना मेरे यहाँ सिंपल ही बनती है। और मैं आप सबको क्या दिखाऊँ, मसाले वाली सब्ज़ी हम लोग खाते ही नहीं है ज़्यादा, तो कभी-कभी खाते हैं, तो मतलब जो खाते हैं उसी को आप लोग आप सभी से शेयर करती हूँ। आप लोग को अच्छी लगती है मेरी वीडियो, इसीलिए मेरे को बनाने में भी अच्छा लगता है। और कुछ भी नहीं सोचती हूँ कि मेरा वीडियो अच्छा नहीं है, मेरी रेसिपी अच्छी नहीं है, अच्छी रहती है।